दसवें का यह है वाई बराबर रूट साइन एक्स प्लस फिर रूट के अंदर ही साइन एक्स, फिर उसी रूट के अंदर साइन एक्स चल रहा है, ठीक है। तो वाई का मतलब क्या है, रूट के अंदर साइन एक्स लिखा हो उसी का मतलब क्या है वाई। तो वाई बराबर में ये रूट है, रूट साइन एक्स है, ये साइन एक्स का साइन एक्स प्लस उसके बाद में ये दोबारा रूट है और साइन एक्स है, तो इसी को अपन क्या लिख सकते हैं वाई, यानी अपने को वाई का मतलब ही क्या दे रखा है रूट साइन एक्स। तो ये तो रूट साइन एक्स है ही, आगे दोबारा ये रूट साइन एक्स आ गया तो इसको अपन क्या लिख लेंगे पूरे को ही आगे वाई के फॉर्म में लिख लेंगे, ठीक है। अब ये रूट है, रूट को हटाना चाहेंगे तो रूट को हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों तरफ वर्ग करेंगे। तो क्या लिखेंगे, दोनों तरफ, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग कर लेंगे रूट को हटाने के लिए। तो इधर तो हो जाएगा वाई स्क्वायर, और रूट का अगर स्क्वायर करते हैं ना तो रूट हट जाता है, तो साइन एक्स प्लस में क्या आ जाएगा वाई, साइन एक्स प्लस में आ जाएगा वाई, ठीक है। अब अपने को निकालना d y by d x, तो क्या करेंगे, ये जो फलन दे रखा है, ये वाले जो अपने को समीकरण दे रखी है, ये अस्पष्ट फलन का रूप है, ठीक है। तो अस्पष्ट फलन का अवकलन करते हैं तो अपन क्या करते हैं, एक्स के सापेक्ष अवकलन करना पड़ता है। एक्स के सापेक्ष क्या करेंगे अवकलन, क्योंकि अपने को d y by d x पूछ रखा है, तो एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो वाई स्क्वायर का करेंगे तो वाई स्क्वायर का टू वाई, फिर इस वाई का करेंगे तो वाई का होता है d y by d x, x के सापेक्ष वाई का अवकलन d y by d x. Sine x, sine x का अवकलन होता है कोस एक्स इंटू में एक्स का अवकलन होता है वन प्लस वाई, वाई का अवकलन एक्स के सापेक्ष होता है d y by d x. अब d y by d x को एक साइड में लिख लेंगे तो ये टू वाई पहले से ही है, ये d y by d x इधर होगा तो माइनस का होगा तो माइनस वन उसकी जगह बचेगा, बराबर में क्या है कोस एक्स, ठीक है। तो d y by d x बराबर क्या आ जाएगा कोस एक्स अपॉन में टू वाई माइनस में वन, ठीक है। तो ये वाली जो टर्म है ये ऐसे आई कि ये तो अपना था ही टू वाई, ये तो पहले से है two y d y by d x minus ये इधर आएगा तो माइनस का d y by d x होगा, तो d y by d x common, तो यहाँ पे टू बचा टू वाई, और ये पूरा बाहर आ गया तो इसकी जगह वन बचेगा, टू वाई माइनस में वन, तो ये फलन का हो गया अवकलन।